नमस्कार आप नुशन नेशन देख रहे हैं मैं हम दना इस वक्त हम है विधान सभा में और आज सत्र का आठवा दिन है आप लगातार सदन के बाहर परदर्सन चल रहे हैं आपको बता दें कि कल छात्रों को और जिस तरीके से लाठी चार्ज किया गया उसको ले करके यहां प जुद्धार ने चुनावी वादा किया था कि हम उनको हमारी सरकार बनेगी तो हम उनको रोजगार देंगे उसके साथ विश्वास गात कर रही है नितिस सरकार और यह लोगतंत्र का मजाक है कि चुनाओं में जंता के बीच वो किसी मुद्धे पर जाते हैं और जब सरकार बन जाती है तो उन्हीं वादों से मुकर जाते हैं और ये सरकार कल जो है छात नौजवानों के साथ बरबर वेवार किया है उनके पक्स में खड़े जो बिदायक रहे हैं माले के संदीब सौरब ये अजित कुस्वाहा और मनोज मंजील छात जुआओं के नेता उन बिदायको की भी पिटाय हुई है चात नौजवानोंगी फिटाई हुई है गायल छात जो भूती हैं और लिए से हैं शरकार चाजुआओं की आवाज बंद करे 29 jin्लाक रोरोजगार के वादा उस ने चुनावी वादा किया था उस चुनावी वादे को पूरा करें और तमाम लोग तांत्रिक जो गत्वीदी है उस पर रोक लगाना बंद करें तो आप आज क्या कहेंगे कि कि पूदों को लेकर क्या परदर से पढ़ेंगे और माले की बिधान सबाद चुनाव जब मुख मंत्री और सरकार ने 19 लाख रोजगार की बात नहीं की है इसी विश्वास घात के खिलाब नौजवान कल आये थे अपने मांग को लेकर जिस पर लाठी चलाई गई है वाटर कैनन चलाया गया है जिसमें मैला उक्त भी पानी छोड़ा गया है और हमारे विधायकों को भी पीटा गया है इसी सवाल पर आज का हमारे परदर्सन है यह परदर्सन बाहर भी है और अंदर भी हम पूर्जोड धर्ण से इस सवाल को उठाएंगे क्या मांग करते हैं सरकार से 19 लाक रोजगार के अवादा जो एंडिये सरकार ने किया है बिहार में इस सवाल को लेकर छात्म उजवानों का कल परदर्सन था उसका नेत्री तो कर रहे हमारे माले के विधायकों पर कल जिस तरीका से बरबर तरीका से लाठी चलाया गया वाटर कैनन छोड़े गया है और बड़े पैमाने पर नोजवान जो घायल हुए हैं सबसे पहले सरकार की इस करवाई की हम कड़ी सब्दों में निंदा करते हैं और हम मांग करते हैं कि नितिश जी आपने वादा किया है अगर बिहार के खाली पदों पर बहाली नहीं हुआ 19 लाग नोजवानों को रोजगार नहीं मिला तो यह सरकार को हम चैन से चलने नहीं देंगे सड़क से लेकर सदन तक अवाज बुलंद करते रहेंगे और आने वाले दिनों में नोजवान बिहार के आपका सरकार को जीना हराम कर देंगे नीध हराम कर देंगे तो आप सुन रहे हैं कि क्या कुछ कर रहे से भागवा माले की विधायक इन्होंने साफ दोर से कहा है कि जिस प्रकार से कल 19 लाख रोजगार को ले करके छात्र नौजवान कल सड़क पर उतरे हुए थे और जिस प्रकार से लाठी चार्ज की गई है वाटर कैनन का प्रयोग किया गया है उसको ले करके अब सदन में भी मुद्दे बन गये हैं और इसको ले कर अब यहां पर परदसन चल रहा है लगातार सदन की सुरुवात हंगामा परदसन से ही किया जा रहा है आज भी इसी तरह से सदन की सुरुवात की जा रही है देखने वाली बात रहेगी कि जिस प्रकार से जो लोग आज परदसन करते नजरा रहे हैं कि आज आवाज उठा रहे हैं तो क्या इसी प्रकार सदन की अंदर भी आवाज उठाएंगे और क्या कुछ आगे की करवाई होगी वो भी हम आप तक जरूर पहुंच आएंगे इस खबर बस नहीं देखते रहे निशोनेशन धन्यवाद